हर्याना राजे में संप्रदाइग दंगा का भड़कना और इसका गुरगांवे अन्य छेत्रों में बिना रोख फोख फैल जाना तथा उसे हिंशा में अनेकों लोगों के हता हाथ होने के साथ है धाद्मिक इस्तल सहीत लोगों की संपतियों की भारी हानी होने से ये साबित होता है कि मनिपूर की तरह ही हर्याना राजे में भी कानून विवस्ता काफी बुरी तरह से ध्वस्त है तथा वहां की सरकार का खुफिया तंत्र भी निस्क्रिय है जो ये हर प्रकार के अती दुखत दुर्भाग्य पूर्ण वे काफी चिंता जनक भी है साथ ही जैसा कि हर्याना राजे की सरकार का ये दावा है कि संप्रदाइक दंगा वीप आदी की यात्रा पर इनके अन्य और सयोगी संठनों आदी की यात्रा पर पत्राव को लेकर शुरू हुआ जिससे भी पूरे तोर से ये स्पस्ठ है कि हर्याना सरकार उस यात्राव को सुरुक्षा देने में पूरे तोर से विफल रही है जबकि राजे के शाशन पर शाशन वे खास कर खुफिया तंत्र को खास कर इन मामलों को लेकर हर प्रकार से काफी चुस्त वे दुरूस्त होना चाहिए था कुल मिलाकर इससे वहां की राजे सरकार की निती नियत वे कारे शैली पर भी काफी कुछ सवाल उटना सोभाविक है इतना ही नहीं बलकि यदि वहां की राजे सरकार इस प्रस्तावित यात्रा जलूस वे प्रद्रशन आदी को सुरुक्षा नहीं दे सकती है तो फिर सरकार दुवारा इसके आयोजन की अनुमती ही क्यों दी जाती है ये बैस सवाल है जिसका जवाब हर जिम्मेवार बैस सब्वे सरकार को अपने आप से जरूर करना चाहिए और खासकर नुह की घटना को लेकर ये लगता है कि हर्याना राज्ये के पास दंगाव है उसको लेकर आगे भड़क रही हिंसा को रोकने की नियत का पूरी तरह से अभाव है जो और भी चिंता जनक बात है वैसे वी चाहिए मनिपूर हो या हर्याना सहीत अन्य राज्यों में हुई दर्धनाग वशर्व नाग घटनाए पिछले कुस दिनों में काफी हुई है हुई दर्धनाग वशर्व नाग घटनाए दंगा एवं हिंसा आधी को राजमिती तता संकिन स्वार्व की पूर्थी का साधन बनने की अनुमती किसी भी राज्य सरकार को नहीं देने चाहिए क्योंकि लोगों के जानमान वे मजब की सुरक्षा करना हर राज्य सरकार की पहली सविधानी जिम्मेवारी बनती है जो स्तानिय पुलिस के निस्पक्ष एवंपरभावी प्रयोग से संभव है जैसा कि बीएसपी की सरकार ने यूपी में एक बार नहीं बलकि चार बार करके दिखाया है अपनी हकोमत चार बार यूपी में मेरे निर्टित में सरकार मा रही है तो एक बार नहीं बलकि चार बार मैंने अपनी हकोमत में वहाँ लोएन ओडर बहतरिंग बनाके कानूं का राज काईम करके वहां दिखाया है जिससे सबक लिया जा सकता है इसके इलाबा बीएसपी की ये मांग है कि हर्याना की राजे सरकार को वहां संप्रजाइक सद्भाहव पर भाईचारा अमन चैन आदी की बहाली का निस्पक्ष गंब साथ परियास तुरंती शुरू कर देना चाहिए तथा केंद्र की सरकार को भी इस मामले में राजे सरकार के हर परकार से मदद को जरूर आगे आना चाहिए ताकि वहां हालात आगे ना बिगड़ने पाएं जिसकी अशंका को लेकर ही दिल्ली वे यूपी सहित अन्ने कई र प्राटी की ओर से हर्याना वे नस्दीक के लगे राज्यों की जनता से भी शांती व्यवस्ता बनाने की पुर्जोर अपील करते हुए अपनी बात यहीं समात करती हूं धन्यवाद